पूर्व प्रधान मंत्री स्वर्गिया टिलवी हरी बाचपई का जनमदिन मध्यप्रदेश की आर्थिक रासधाने इंदौर में धूमधाम से मनाया गया इस मौके पर सिक्षा की दिवार का शुभारम भी हुआ इसके साथ ही नगर निगम के सफाई कर्मचारियों का सम्मान किया गया तो वहीं इस मौके पर पीएम किसान सम्मान निधी के कारिक्रम का प्रसारन भी हुआ आर्थिक रासधानी इंदौर में भाजपा नेताओं ने ग्रेटर कैलाश रोड पर सिक्षा की दिवार का शुभारम किया इस मौके पर पूर्व महापौर क्रिश्न मुरारी मोगे भाजपा नगर अध्यक्ष गौरव रंदीवे सहित कई भाजपा नेता मौजूद रहे आयोजन में सिक्षा की दिवार का शुभारम किया गया तो वहीं नगर निगम के सफाई कर्मचारियों उध्यान एवमान्य कर्मचारियों का सम्मान किया गया इसके साथ ही मिठाई वितरण और आतिशबा जी की गई इस मौके पर भाजपा नगर अध्यक्षु गौरव रंदीवे मीडिया से रूबरू हुए उन्होंने कहा कि अटल जी के जनम दिन को सुशाशन दिवस के रूप में मनाया गया है पी-एम किसान सम्मान निधी का आयोजन उन लोगों के लिए जवाब है जो किसानों को प्रहमित कर रहे हैं आज सद्धे अटल जी के जनम दिन को हम लोग सब सुशाशन दिवस के रूप में मनाते हैं और आज देश के मद्रदेश के किसानों के लिए बड़ा गौरोव और गर्व का विशय है कि पी-एम किसान सम्मान निधी के ताथ 18,000 करोड रुपे से अधिक लगबग लगबग 9 करोड किसानों के खाते में सीधे आज मानी प्रधान मंतरी हमारे देश के यसरश्वी प्रदान मंतरी नरेंद मोदी जी ने ट्रांस्वर किये हैं हमारे मद्रदेश में भी लगबग लगबग इटोत्तर लाक लोगों को इसका फाइदा मिलेगा और मुझे लगता है ये केंद्री की भारती अंता पाइटी की सरकार किसानों के प्रती कितनी सजग है उनकी कितनी चिंता करती है उनकी लिए उनकी क्या योजना है ये इसका एक जीता जाकता प्रमान है और ऐसे लोगों को एक जवाब है जो किसानों की कुछ एक छोटी टोली को ब्रमित करके देश का वाता और विगानने की कोशिश देखा जाए तो आयूजन में अटल जी को याद करने के साथ ही किसानों के हित की बात भी निकल कर सामने आई MP News के लिए अरुन यादव की रिपोर्ट